जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Ministry of Defence ने 1614 करोड़ रुपीस की mega deal Mazagon Dock Shipbuilders Limited के साथ कर ली है, जिससे कि हमारे Indian Coast Guard को काफी नए Next Generation के Offshore Patrol Vessels मिलेंगे। तो पूरी न्यूज क्या है उसको हम आज के सेशन में कवर करने जा रहे हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे सभी Armed Forces में मॉडर्नाइजेशन काफी तेजी से हो रहा है और फोर्सेस की जो भी डिमांड आ रही है उसको जल्द से जल्द जितनी जल्दी हो सके उसको पूरा किया जा रहा है। और इसी उपलक्ष्य में जो है 20 दिसंबर 2023 को Ministry of Defence और हमारी MDL अर्थात Mazagon Dock Shipbuilders Limited, जिसका हेडक्वार्टर आपके Mumbai महाराष्ट्र में है, उनके साथ आपकी डील की गई है। और डील की टोटल कॉस्ट है आप 1614.89 करोड़ रुपीस की। और इतनी लागत से अब हमारे कोस्ट गार्ड को 6 नए AI based next generation offshore patrol vessels मिलेंगे। Offshore Patrol Vessels वो होते हैं जिससे कि हम अपनी पेट्रोलिंग कर पाते हैं समुद्र में। और हमारी Indian coast guard mainly special economic zone में और उसके बाहर के क्षेत्रों में आपकी तैनात रहती है और पूरे भारत के मैरीटाइम बाउंड्री को वो सिक्योर करती है। तो इस प्रकार से ये जो डील है वो काफी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी भारतीय तटरक्षक बल को। अब हमारे Indian Coast Guard के पास जो शिप्स हैं उसमें 4 शिप्स जो हैं, 4 OPVs रिटायर्ड होने वाली हैं और 4 की जगह जैसे ये नई 6 आ जाएंगी तो 4 का तो पहले जो भी रिटायर्ड हो रही हैं उनको फुलफिल किया जाएगा और उनको 2 अतिरिक्त आपकी शिप्स मिल जाएंगी। तो लगातार Indian Coast Guard को स्ट्रेंथन करने के लिए नई नई शिप्स आ रही हैं, काफ़ी अच्छी बात है। और इस एक्विजिशन प्लान के साथ ICG प्लेटफॉर्म्स अपने कैपेबिलिटी और रीइंफोर्समेंट को और भी बढ़ाएंगे और गवर्नमेंट के Maritime Security प्लान की तरफ अपने फोकस को इंक्रीज करते जाएंगे। इस मॉडर्न वॉरफेयर में जो शिप्स आएंगी उसमें हाई टेक शिप्स रहेंगी जिस जो कि क्रिटिकल रोल आपकी अपना सकेंगी सर्वेलेंस में, law enforcement, search rescue operation जिसमें HADR आता है, मैरीटाइम पोल्यूशन रिस्पॉन्स और अदर इंपॉर्टेंट कैपेबिलिटीज में। हम सभी जानते हैं कि बहुत सारी एक्सरसाइज में हमारे Indian Coast Guard भी पार्टिसिपेट करती है, Indian Navy के साथ भी ये साझा एक्सरसाइज किया करती हैं और हमारे मैरीटाइम बाउंड्री को सिक्योर बनाए रखती हैं। वयम रक्षामः इनका मोटो है, यानी कि वी प्रोटेक्ट। और multi role state of art vessels के साथ जो है जो इंडिजीनियस कंटेंट है हम उसको प्रमोट कर पाएंगे और Mumbai में ही इस आपके 6 शिप्स को 66 मंथ्स के भीतर जो है आपका बना लिया जाएगा।
तो आत्मनिर्भर भारत और मेक इन India का जो ऑब्जेक्टिव है उसको फुलफिल करके हमारी सेनाएं और हमारी जो इंडस्ट्रीज हैं वो आगे बढ़ेंगी और एमएसएमई सेक्टर में भी रोजगार इससे उत्पन्न होंगे। मैं बताता चलूं, अभी Indian Coast Guard के पास 3 पोल्यूशन कंट्रोल वेसल हैं, 27 Offshore Patrol Vessels हैं, 6 और नए आएंगे तो 4 रिटायर भी होंगे। 45 एफ पी वीज हैं जिसको हम फास्ट पेट्रोल वेसल कहते हैं, 82, 82 पेट्रोल बोट्स, 14 पेट्रोल क्राफ्ट, 18 होवरक्राफ्ट और प्लेन्स 77 एयरक्राफ्ट हैं। और Indian Coast Guard ने भी हाल ही में Indian Navy के साथ एक अपने तरफ से रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल रखा है, आर एफ आई रखा है कि उनको जो है टोटल 15 सी टू नाइन फाइव के एयरक्राफ्ट चाहिए, जिसमें 15 में से 9 किसके पास रहेंगे, नेवी के, और 6 जो है Indian Coast Guard के पास रहेंगे, वो भी जल्दी आएंगे। Indian Coast Guard की जो एनिवर्सरी होती है वो हर साल फर्स्ट फेब को मनाया जाता है, क्योंकि 1977 में इनका गठन किया गया था। तो ये काफ़ी बड़ी डील है जिससे कि हमारे Indian Coast Guard को काफ़ी शक्ति मिलेगी। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करें। वॉर टेन कोड का यूज कर लें जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट मिलता जाए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।